दोस्तों, हम आज आपको बताएँगे पपीता का प्लांट बड़ा बड़ा आप कैसे कर सकते हैं और कौन कौन सी खाद दे सकते हैं जिससे ये प्लांट बहुत बड़ा हो और इसमें कौन कौन सा खाद ऐसा दें जिससे ये वाला खाद दीजिए। उसके बाद देखिएगा आपका ऑर्गेनिक खाद हो जाएगा और कोई खाद की आवश्यकता नहीं होगी और यही खाद दीजिएगा। उसके बाद आपका प्लांट देखिएगा फल भी नहीं दे रहा है तो वो फल देना स्टार्ट कर देगा। एक प्लांट आपको 10 से 12 केजी फल देगा जो कि बहुत ज़्यादा हो जाता है और आप इसी समय पपीता का प्लांट लगा सकते हैं। दूसरा मौसम नहीं रहता है, अप्रैल से लग जाता है। ऐसे तो अभी लेट हो रहा है लेकिन अगस्त तक आप लगा लीजिए, ऐसे सालों भर लगाया जाता है। पपीता में बहुत अच्छा अच्छा आता है, इसमें रेड लेडी करके आता है, उसका उभयलिंग वाला प्लांट रहता है। ऐसे वो मतलब तीनों चीज़ रहता है, मेल फीमेल लेने की कोई ज़रूरत नहीं होती है, एक ही प्लांट में रहता है। ऐसे कुछ प्लांट होते हैं जिसका मेल फीमेल का चुनाव करना होता है, नहीं तो फरेगा नहीं। तो आप देख लीजिएगा, मेरे पास तो ऐसे पाँच सात प्लांट है जो कि बहुत अच्छे अच्छे हैं। आप देख सकते हैं आपके पास कैसा है। इस पे बहुत सारा वीडियो मैंने बनाया है, इससे पहले भी बहुत सारा वीडियो इस पे अवेलेबल है। जो इसका मैं बोरी चेंज किया था क्योंकि ये छोटा सा बोरी में पड़ गया था। और इसमें अच्छी तरह से पानी दीजिए, खाद दीजिए। इसमें सबसे ज़्यादा खाद की आवश्यकता होती है, ऑर्गेनिक खाद की। अगर इसे धूप में नहीं रखना है तो धूप इसे पूरा चाहिए। और इसका गमला जो रहेगा वो बाईस इंच का ही रहेगा, अठारह इंच का तो हो नहीं सकता है। और उसमें छेद होना चाहिए क्योंकि बरसात का मौसम आ रहा है, पानी इसमें इंटरलॉक ना करे और प्लांट सूख जाने का डर रहता है। ऐसे तो बिहार में एक बीमारी है जो कि ये पपीता को ख़राब कर देती है, लेकिन अभी मेरे पपीता में वैसा बीमारी नहीं लगा है क्योंकि मेरा पपीता थोड़ा खाद ज़्यादा दे दिए थे तो वो सूखने लगा है, लेकिन वो ठीक हो जाएगा। ये मेरा प्लांट है और इसे मैं दूसरे मतलब बोरी में शिफ्ट करूँगा। छः महीना पे आपको बोरी बदल देना होता है, इसलिए आप कोई डब्बा या कोई चीज़ ले सकते हैं, उसमें आप छेद कर दीजिए नीचे। और ये कितना हरा भरा है, लेकिन जैसे ही मैं इसे शिफ्ट करूँगा तो देखूँगा जो क्या होता है इसमें अंतर। और ऐसे तो ये प्लांट लगाना बहुत आसान है। पपीता का बीज आप कहीं से ले आइए, ऑनलाइन स्टोर से या कहीं जहाँ पे आप देखिए पपीता का प्लांट, वहाँ से बीज ले आइए, वहाँ से वही बीज लगा दीजिए। देसी वाला पहले था, उसका प्लांट बहुत बड़ा बड़ा होता है, और ये वाला में ऑर्गेनिक वाला मतलब ये हाइब्रिड वाले वैरायटी में रेड लेडी या कोई वाले वैरायटी में छोटा छोटा प्लांट होता है और वो इतना ज़्यादा फ्लावर फ्रूट देता है जो लोग आदमी खुश रहते हैं। ऐसे इसे लगाने के लिए अच्छी अच्छी बोरी की आवश्यकता होगी। ये मेरा बोरी बहुत अच्छा है और ये बोरी उतना ही बड़ा है जो ये दो फीट इसका होगा हाइट, जो कि इसमें मिट्टी भर देंगे और नीचे तक इसे लगा देंगे। उसके बाद देखते हैं ये प्लांट सर्वाइव करता है या मर जाता है। ऐसे तो ये सर्वाइव फुल्ली करना चाहिए क्योंकि इसमें जड़ पूरा अवेलेबल है और ये प्लांट बहुत अच्छा बड़ा बड़ा हो जाएगा। उसके बाद जब बड़ा होने लगेगा तो फ्लावर फ्रूट देना स्टार्ट कर देगा और ये प्लांट आपको छः महीने में फ्लावर फ्रूट स्टार्ट कर देता है देना। बोरी में भी है, दो तीन जगह सुराख कर दें, जो कि सुराख नहीं रहेगा तो उसमें से पानी अगर नहीं जाएगा तो ये प्लांट सूख जाने का सबसे ज़्यादा कारण वही रहता है, पानी का ही।
पानी जितना होल्ड होगा उतना ही ज़्यादा इसका निराई गुड़ाई पंद्रह दिन पे करते रहें। पंद्रह दिन जब तक ना हो तब तक आप निराई गुड़ाई नहीं कीजिए, नहीं तो पंद्रह दिन पे निराई गुड़ाई एक बार कर दीजिए, फिर पानी देने लगिए। पानी इसका जितना ज़्यादा ऊपर का जड़ कटेगा उतना ही ज़्यादा ये प्लांट ग्रोथ करता है और ऊपर में ये जल्ला टाइप का जड़ बना लेता है। और उसमें अगर आप जो भी बना रहे हैं उसमें पचहत्तर परसेंट ही मिट्टी भरिए, थोड़ा छोड़ दीजिए, क्योंकि पंद्रह पंद्रह दिन पे इसमें आप थोड़ा अढ़ाई सौ से तीन सौ ग्राम वर्मी कंपोस्ट डाल सकते हैं। उसमें आप एन पी के उन्नीस उन्नीस दो चम्मच डाल सकते हैं, वो भी हो सकता है। अगर अढ़ाई सौ एक के जी अगर डालना चाहते हैं तो वो ज़मीन पे लगा रहता है तो एक के जी आप दे सकते हैं। आप दो दो महीने पे एक के जी दीजिए। अगर यहाँ पर जैसे लगा रहा है गमला में तो उसमें तो उतना ज़्यादा नहीं रहता है, ऊपर का मिट्टी निकाल लीजिए और उसे अपने वाले वर्मी कंपोस्ट में मिला दीजिए। उसके बाद उसे मिला के अच्छी तरह से उसमें रख दीजिए और भर दीजिए। फिर फिर ऊपर तक ना भरे, जिससे ये होता है जो ऊपर तक भरा रहेगा तो फिर कैसे निकालिएगा और पानी देने में दिक्कत होगी। मेरा ये बोरी बहुत अच्छा है और इसी में मैं लगाता हूँ और बोरी का ही मैं खेला करता हूँ, क्योंकि बोरी में सबसे ज़्यादा मेरा प्लांट सर्वाइव करता है और अच्छा से रहता है। जितना प्लांट मैं उगा लेता हूँ वो बोरी में ही रखता हूँ। और इसमें जो खाद की बात कर रहे हैं, जो लिक्विड की, वो लिक्विड आप डालिएगा तो इसमें बड़ा बड़ा प्लांट होगा। देखिए जैसे मैं ये लिक्विड ले लिया था और ये लिक्विड मैंने बनाने का वीडियो, जीवामृत वीडियो आप gardener dost कीजिएगा तो बहुत सारा वीडियो अवेलेबल होगा। इसमें पानी मैंने पहले से दिया था इसलिए एक मतलब गिलास दिया हूँ, ऐसे इसे एक लीटर आप देना चाहिए। अगर मैं जीवामृत भी मेरा थोड़ा कम है इसलिए मैं थोड़ा कम ही दिया हूँ। आप जो जैसा हो आप वैसा करें। आपके पास अगर जीवामृत का मेरे तरह पंद्रह लीटर बना रहे हैं, ये घर के वेस्ट से बन जाता है और ये कैसे बनता है इस पर वीडियो फुल डेडिकेटेड है और उसमें भी आप पूरा वीडियो देख लीजिएगा। इसी में चैनल पे अवेलेबल है जीवामृत gardener dost कीजिएगा तो वो आ जाएगा पूरा। अगर नहीं होगा तो कमेंट बॉक्स या डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल देंगे, वो आप देख सकते हैं और इस पर इसका स्प्रे भी कर सकते हैं। अगर छान के इसका स्प्रे कर दीजिएगा।